हेई वाट्स आप दोस्तो दोस्तो इंडियान ओलराउंडर साबाज ओमद ने इस IPL 2022 अक्षन पर उनकी बेस प्राइस 30 लाक्स रखे थे दोस्तो साबाज ओमद ने एक बॉलिंग ओलराउंडर है वो लेफ्ट हैंडर बेट्समेन के साथ लेफ्ट आर्म और्थर्डक्स स्पीन बॉलर भी है दोस्तो साबाज ओमद ने 2018 पर फास्ट क्लास डेबिट किये थे बेंगल टीम के लिए और 2022 पर आईपेल पर डेबिट किये थे रोयल चलेंजर बेंगलोर टीम के लिए वो तीन टीम है रोयल चलेंजर बेंगलर, कलकाता नाइट ट्रेडर्स एंड सुनराइजर साइधराबाद जस्तो पहले बीट करने आये RCB एंड केक्यार ये दोनों टीम के बीच पर उस टाइम नॉन स्टोप बीड चला फिर जो बीडिंग एमाउट वान करोड पे फिर उसके बाद और कोई भी टिम बीड करने नहीं आये देन रोयल चलेंजर बैंगलर ने साबा जो मोद को टू करोड फर्टी लाक्स पे खरीद लिया दोस्तो साबा जो मोद की ये बीडिंग देखकर ऐसा लग रहा था जैसे की RCB ने फूल टार्गेट करके आये थे साब साबा जो मोद को किसी भी हलोत से ओक्षन से खरीदना है सो दोस्तों आप सो भी तो देख लिए होंगे कि साबा जो मोद ने इस आईपेल 2022 पे RCB के लिए अभी तो खेलता है हुआ कुछ मैच पर कितना धुआदार साब बल्ले बाजी के साथ गेंद बाजी का प्रदर्शन क कर रहे हैं आप सबी तो देखे हुए होंगे दोस्तों साबा जो मोद की बल्ले बाजी देखकर एसा नोजर आ रहे है कि RCB ने एक कॉप्लिट इंडियान हार्ड हीटर फिनिशर को खरीद के सही निर्न नहीं लिया ये देखिए दोस्तों साबा जो मोद की पूरा केरियोर स् बताइए तो ये बीडिंग देखकर RCB के फैंज ने बहुत ही खुश होगे होंगे क्यूंकि उनकी टीम पर एक कॉंप्लिट हार्ड हीटर फिनिशर को दुबारा ले आए हैं तो दोस्तों अगर हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करे शेयर करे और प्ल